कोरोना संकट के बीच इंदोर के खजराना गणेश मंदिर में एक ऐसी घंटी लगाई गई है जिसे हाथ लगाने की आविशक्ता नहीं होगी जी हाँ इंदोर प्रेस कलब के महासचेव हेमंत शर्मा एवं आकाश चौहान के सहयोग से एक सैंसर युक्त घंटी खजराना गणेश मंदिर में लगाई गई है जो केवल इशारे से बजेगी जिसे छूने की जरुरत नहीं पड़ेगी देखे इस खास रिपोर्ट में अब जैसे ही आप बपा के दर्शन के लिए खजराना मंदिर पहुँचेंगे आपके हाथ उठाते ही अपने आप मंदिर की घंटी बचने लगेगी और आप इस भैसे मुक्त हो जाएंगे कि वर्तमान में फैल रहे कोरोना वाइरस के दौर में कहीं किसी ने घंटी को हुआ तो नहीं है हाथ उठाते ही बजने वाली घंटी कोई चमतकार नहीं बलकि आटोमेटिक सैंसर युक्त घंटी है जिसे इंदोर प्रेस क्लब के महसचेव हेमंत शर्मा एवं आकाश जोहान ने मंदिर को भैठ किया है कोरणा संक्रमन रोकने के लिए सावधानी बहुत जरूरी है यही कारण है कि अब मंदिर भी दरशनार्थियों के लिए बंद है लेकिन आगे भी सावधानी रखी जाए इसके लिए अब नए प्रयोग किये जा रही है और ऐसा ही एक प्रयोग इंदोर के खज्जाना मंदि में किया गया है। सबसे बड़ी बात ये भी है कि इस सैंसर युक्त घंटी के निर्माता नारू भाई किवा दूसरी कक्षा तक ही पढ़े हुए है लेकित उन्होंने इस कोरोना काल में ऐसी घंटी का निर्मार कर संक्रमण के दौर में नए आयाम स्थापित किये हैं और मैं इस काम में जूट जाता हूँ और वो काम सफल हो जाते हैं मेरे आपको बताते हैं कि यह घंटी सबसे पहले मंसौर के पशुपतिनाथ मंदिर में लगाई गई इसके पास शाहत उज्जैन के महंकाल मंदिर में भी लगाई गई जबकि इंदौर में सबसे पहले खजराना मंदिर में इस घंटी को इंस्टॉल किया गया है निश्चित तरपर कोरोना काल में यहार डिस्टैंसिंग के लिहाद से कारगर साबित होगी आपको बताते कि मंदिरों में घंटी बजने से एक उर्जा का संचार होता है जब तक मंदिर में घंटी न बचाएं तब तक भक्तों को पूजा में संतुस्टी नहीं मिलती घंटी बचाना भारतिय संस्कृति का अभिन अंग है यही कारण है कि अब मंदिरों में आटोमाटिक सैंसर युक्त घंटी लगाई जा रही है यूर रपोर्ट, MP News एदार